Hello friends, welcome back to my YouTube channel Be Foodie with Manju. तो आज हम बनाएंगे चना की दाल से लड्डू। तो ये बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में। तो अब रक्षाबंधन आ रहा है, तो रक्षाबंधन पे तो मीठा तो बनता है। तो आप एक बार इस तरीके से चना दाल के लड्डू बना कर देखें, बहुत अच्छे बनते हैं। तो ये हमने चना दाल ली है, इसको हमने ओवरनाइट के लिए भिगो कर रख दिया था। अगर आपको थोड़ा जल्दी बनाने हैं तो आप तीन से चार घंटे के लिए भिगो कर रख सकते हो। तो हमारी चना दाल अच्छे से फूल चुकी है। तो हमने इसको दो तीन बार अच्छे से साफ़ कर लिया था पानी से। अब हम चना दाल को मिक्सी जार में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। तो हमें ज़्यादा बारीक नहीं करना है, हमें अपनी दाल को दरदरा सा ही पीसना है। तो आप मिक्सी को चलाएंगे, बंद करेंगे, चलाएंगे, बंद करेंगे। इसी तरह से हम अपनी सारी चना की दाल को पीस लेंगे। तो हमने अपनी चना की दाल पीस ली है, बिल्कुल परफेक्ट पीसी है हमारी चना की दाल। तो हमें इसी तरह का पेस्ट चाहिए चना की दाल का। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो हमें इसी तरह का पेस्ट चाहिए चना की दाल का। इसी तरह से हम अपनी सारी चना की दाल को पीस लेंगे। तो देखिए हमने अपनी चना की दाल को अच्छे से पीस लिया है। तो हमने इसको ज़्यादा बारीक नहीं किया है, थोड़ा सा दरदरा रखा है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो हमने कढ़ाई में घी गरम कर लिया था। अब हम घी में अपनी चना की दाल की छोटी छोटी मंगोड़ियाँ तोड़ लेंगे और गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है। और अपनी मंगोड़ियों को अलट पलट कर सेक लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। अगर आपको मंगोड़ियाँ बनाने में दिक्कत आ रही है तो आप इस तरह से थोड़ी सी चना की दाल का मिक्सचर लेंगे और उसे हाथों में रखकर दबाते हुए छोटी छोटी टिक्कियाँ बना लेंगे। इसी तरह से हम अपनी सारी टिक्की बना लेंगे और प्लेट में रख लेंगे। तो इधर हमारी ये वाली मंगोड़ियाँ सेक चुकी है, तो इन्हें अब हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं। अब हमने जो चना की दाल की टिक्की बनाई थी उन्हें भी फ्राई कर लेंगे। आपको जैसे भी अच्छा लगे आप वैसे फ्राई कर सकते हो, मंगोड़ियाँ बनाकर चाहे टिक्की बनाकर। और इन्हें भी गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। इसी तरह से हम अपनी सारी मंगोड़ियाँ बना लेते हैं। तो देखिए चना की दाल की हमने सारी मंगोड़ियाँ बना ली हैं। अब इन्हें हम छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे और इनको मिक्सी जार में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। हमें बिल्कुल बारीक पाउडर नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरा रखना है।
और मिक्सी को चलाएंगे फिर बंद करेंगे, चलाएंगे फिर बंद करेंगे। इसी तरह से हम एक दरदरा पाउडर बना लेंगे। तो देखिए हमारा पाउडर बनकर तैयार है, बिल्कुल दरदरा बना है। इसी तरह से हम अपनी सारी मंगोड़ियाँ ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए हमारी बिल्कुल दरदरा पाउडर बना है चना की दाल का। अब हम कढ़ाई में चाशनी बना लेंगे। तो ये हमने ढाई सौ ग्राम के करीब चीनी ली है और चीनी को हल्का सा गर्म कर लेंगे। अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो हमने ढाई सौ ग्राम के करीब चीनी ली है, तो हम दो सौ ग्राम के करीब पानी डालेंगे और एक तार वाली चाशनी बना लेंगे। और हमें गैस का फ्लेम हाई रखना है। जब हमारी चाशनी बनने लगे तो हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे। तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी और डाल रही हूँ। तो देखिए हमारी चाशनी बनने लगी है। अब हम इसमें इलायची पाउडर डालेंगे। इलायची पाउडर से लड्डू में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब हम अपनी चाशनी को एक बार चेक कर लेते हैं। तो हमें बिल्कुल एक तार वाली चाशनी चाहिए। तो हमारी चाशनी बन चुकी है। अब गैस को हम कर देंगे बंद। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा रेड फूड कलर। इससे लड्डू में कलर बहुत अच्छा आएगा। कलर को भी हम चाशनी में अच्छे से मिला लेंगे। जो हमने लड्डू के लिए चना की दाल का मिक्सचर बनाया था उसे भी हम अपनी चाशनी में डाल लेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अब हम डालेंगे थोड़े से मगज़ के बीज और इसको कम से कम दस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे और फिर बनाएंगे इसके हम लड्डू। तो वो हमारा चना की दाल का मिक्सचर ठंडा हो चुका है। अब हम इसके लड्डू बना लेते हैं। तो हम थोड़ा सा मिक्सचर हाथ में लेके उसको दोनों हाथों से गोल करते हुए लड्डू बना लेंगे।
तो देखिए हमारा लड्डू कितना परफेक्ट बना है। इसी तरह से हम अपने सारे लड्डू बना लेंगे। मैं आपको दूसरा लड्डू बना के दिखाती हूँ। अगर आपको हमारी ये लड्डू की रेसिपी अच्छी लगे तो आप हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन पर जाकर नोटिफिकेशन कॉल करना मत भूलना। और हमें कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको हमारी ये चना के दाल के लड्डू की रेसिपी कैसी लगी। तो देखिए हमने अपने सारे लड्डू बना लिए हैं। तो हमारे लड्डू कितने परफेक्ट बने। एक लड्डू मैं आपको तोड़ कर दिखाऊंगी, लग रहे हैं ना बिल्कुल बाजार जैसे। तो एक बार आप भी इस तरीके से लड्डू बनाएं और एंजॉय करें।